हाय फ्रेंड्स, क्वेश्चन देखते हैं। A rectangular vessels vessel 22 centimetre by 16 centimetre by 14 centimetre is full of water. If the total water is poured into an empty cylindrical vessel of radius 8 centimeter, find the height of water in a cylindrical vessel. देखो क्वेश्चन करा है कि एक रेक्टेंगुलर वेजल है जिसका लेंथ, ब्रेथ और हाइट आपको गिवन दिया है, ठीक है। उस रेक्टेंगुलर वेजल में जो है वाटर क्या हो रहा है, पूरी तरह से फुल है। अब उस वाटर को क्या किया जा रहा है, एक सिलेंड्रिकल वेजल में जिसका रेडियस जो है 8 सेंटीमीटर है उसमें पोर्ड किया, मतलब उसमें रखा जा रहा है, ठीक है। तो बताना है कि जो होता है उस सिलेंड्रिकल वेजल का हाइट कितना होगा, ठीक है। एक बात समझो, जितना स्पेस जो है आपका रेक्टेंगुलर वेजल में होगा उतना ही स्पेस जो है किस में होनी चाहिए, आपका सिलेंड्रिकल वेजल में होना चाहिए। क्यों? क्योंकि टोटल के टोटल वाटर जो है रेक्टेंगुलर वेजल का टोटल टोटल वाटर जो है वो आपका सिलेंड्रिकल वेजल में रख दिया गया, ठीक है। इसका मतलब पूरा तरह से वाटर उसमें भी फिल हो गया, भर गया। तो बताओ अगर स्पेस दोनों में सेम है, इसका मतलब दोनों का वॉल्यूम क्या होगा, सेम होगा, होगा कि नहीं होगा? तो वही चीज़, दोनों का वॉल्यूम सेम है, उसके हेल्प से हम जो है हम बता देंगे कि सिलेंड्रिकल वेजल का हाइट कितना है, ठीक है। तो यहाँ देखो, मान लेते हैं कि हमारा ये क्या है, एक, एक रेक्टेंगुलर वेजल है। इसका भी डायग्राम बना देना ताकि आपको फील हो जाए, ठीक है। तो यहाँ देखो ना, आपको फील कैसे करा रहा हूँ, हर एक क्वेश्चन हर एक डाउट को आपको फील कराऊंगा, ठीक है। तो देखो यहाँ देखो, ठीक है, तो ये आपका क्या है, एक रेक्टेंगुलर वेजल है, ठीक है। यहाँ पे लिख रहा हूँ रेक्टेंगुलर, रेक्टेंगुलर वेजल, वेजल इसकी लेंथ कितना है, 22 सेंटीमीटर, ब्रेथ कितना है, ब्रेथ है 16 सेंटीमीटर, हाइट कितना है, 14 सेंटीमीटर, ठीक है। ये थोड़ा सा कर्व हो जा रहा है लेकिन यहाँ पे आएगा, ठीक है, 14 सेंटीमीटर, ठीक है। और इसमें जितना भी वाटर है, इस रेक्टेंगुलर वेजल में जो भी वाटर है उस वाटर को कंप्लीटली जो है पूरे की पूरी वाटर को एक सिलेंड्रिकल वेजल्स में रख दिया जाता है, ठीक है, रख दिया जाता है, ठीक है। पूरा के पूरा टोटल वाटर जो है इस सिलेंड्रिकल वेसल में रख, रख दिया जाता है, जिसका जो है रेडियस जो है, ये रेडियस जो है 8 सेंटीमीटर है। तो बताना है कि इस सिलेंड्रिकल वेजल का हाइट का वैल्यू कितना होगा। तो देखो डैट मीन्स जितना रेक्टेंगुलर वेजल में स्पेस होगा उतना ही जो है सिलेंड्रिकल वेजल में स्पेस होगा। इसका मतलब दोनों का वॉल्यूम जो है सेम होगा, ठीक है। तो देखो volume of, Volume of rectangular, volume of rectangular जो है vessel, vessel equal to volume of cylindrical vessel, cylindrical vessel, ठीक है। तो देखो रेक्टेंगुलर वेजल जो किस शेप में, क्यूबॉइड शेप में है, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है आपका L into breadth into height. और सिलेंड्रिकल वेजल का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है, ठीक है। तो देखो आपका जो रेक्टेंगुलर वेजल है उसका लेंथ दिया है कितना दिया है, ट्वेंटी टू दिया है, ब्रेथ दिया है कितना दिया है, सिक्सटीन दिया है, हाइट दिया है कितना दिया है, फोर्टीन दिया है, ठीक है। और देखो आपका पाई का वैल्यू कितना होता है, twenty two by seven, R का वैल्यू कितना दिया, एट दिया, डेट मीन्स एट का स्क्वायर इंटू आपको एच के वैल्यू फाइंड आउट करने है, ठीक है। तो यहाँ देखो, तो अब हम क्या कर रहे हैं कि क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। Twenty two into sixteen into fourteen, तो आपका सेवन इधर नीचे है तो इधर आके आपका सेवन ऊपर मल्टीप्लाई में चल जाएगा, और ट्वेंटी टू ऊपर है तो इधर आपका नीचे आएगा, और एट का स्क्वायर इसका मतलब एट का टू टाइम्स मल्टीप्लाई हुआ है, ऊपर है तो इसका मतलब नीचे आ जाएगा टू टाइम्स, ठीक है। तो देखो आठ, एट से टू बार में सिक्सटीन हो गया, ट्वेंटी टू से ट्वेंटी टू कैंसिल हो गया, यहाँ पे कितना हो गया, एच हो गया। देखो जिसको वैल्यू को फाइंड आउट करना होता है उसको एक साइड कर दो और बाकी सारे डेटा को एक साइड कर दो, शिफ्ट कर दो, ठीक है। तो आपका ट्वेंटी से ट्वेंटी टू से ट्वेंटी टू कैंसिल हो गया, एट से सिक्सटीन कैंसिल हो गया, और टू से ये एट फोर बार में कैंसिल हो गया, देन फोर से ये टू बार में आपका टू हो गया, एंड देन ये सेवन हो गया, ठीक है। तो कितना हो गया, तो आपका हो गया forty nine by two H का वैल्यू आ गया। लेकिन इसे आपको डेसिमल में कन्वर्ट करनी है। तो देखो डेसिमल में कन्वर्ट करने के लिए या तो आप टू, आप फोर्टी नाइन को टू से डिवाइड करो, या जो होता है इस टू को टेन के फॉर्म में कर दो। अगर डिनोमिनेटर टेन हो जाता है उसे हम लोग इजिली जो है डेसिमल में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो इसको भी फाइव से मल्टीप्लाई कर दो, ऊपर को भी फाइव से मल्टीप्लाई कर दो, देखो तो कितना आ रहा, तो नौ पचे पैंतालीस, ठीक है। उसके बाद पाँच को बीस चार चौबीस by ten equal to H आ गया। डैट मीन्स होता है एच का वैल्यू कितना आ गया, देखो टू फोर्टी फाइव। तो देखो यहाँ पे टू फोर्टी फाइव है, two forty five by ten, अब इसको डेसिमल में कन्वर्ट करते हैं तो टू फोर्टी फाइव लिख दिया, कितना जीरो एक, तो कहाँ पे डेसिमल होगा, डेसिमल पॉइंट आपका यहाँ पे होगा, एक डिजिट के बाद होगा यहाँ पे, मतलब forty twenty four point five centimetre जो है हाइट ऑफ सिलेंड्रिकल वेजल होगा, ठीक है। तो देखो हाइट ऑफ जो है सिलेंड्रिकल Cylindrical vessel, height of cylindrical vessel is 24.5 centimetre. इसका मतलब समझ रहे हो कि अगर उस रेक्टेंगुलर वेजल है जिसका लेंथ, ब्रेथ और हाइट आपको दिया है 22, 16 और 14 दिया है, और उसमें जितना भी वाटर है सारे वाटर को अगर हम सिलेंड्रिकल वेजल में पॉड करते हैं तो उस सिलेंड्रिकल वेजल की रेडियस अगर 8 है तो उसकी हाइट जो है 24.5 सेंटीमीटर होना ज़रूरी है, तभी जाके पूरा के पूरा कम्प्लीटली वाटर जो है इस सिलेंड्रिकल वेजल में रखा जा सकता है, वरना नहीं। ठीक है, तो प्लीज़ दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे और आपके लिए अगर हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करें, क्योंकि आपका लाइक ही मोटिवेट करता है दोस्तों। Okay, thank you friends.